यह सिरफ MP चुनने के लिए चुनाव नहीं है, यह चुनाव देश का PM चुनने के लिए है, अब आपका वोट मामूली नहीं है, अब आपका वोट इतना वजंदार है, इतना ताकतवर है, कि आपका वोट देश का PM चुनने वाला है, बले आप पाटली पुत्र में बेटे हो, लेकिन दिल्ली का फैसला, आप मेरे भाई बेहन करने वाले हो, और भारत को कैसा PM चाहिए, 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 भारत को ऐसा पी-एम चाहिए जो इस दमदार देश का दम दुनिया के सामने दमखम के साथ रख सके वहीं दूसरी और ये इड़ी वाले हैं इंडी गड़बंदन की योजना पांच साल में पांच पी-एम देने की है अब मुझे बताईए भाई पांच साल में पांच पी-एम क्या होगा इस देश का और इसके लिए दावेदार कौन-कौन है ये पांच पी-एम दावेदार कौन-कौन है गांधी परिवार का बेटा, सपा वाले परिवार का बेटा, नेशनल कौनफरनस परिवार का बेटा, एनसीपी वाले परिवार की बेटी, ती-एमसी वाले परिवार का भतिजा, आप पार्टी के आखा की पत्नी, नकली शिवजेना परिवार का बेटा, और आरजाडी के बेटे या फिर बेटिया, ये सारे परिवारबादी मिलकर प्रधान मंत्री की कूर्सी पर मुजिकल चैर खेलना चाहते हैं, साथियों, ये इंडी गड़बंदन के लोग, और मैं जब कहता हूँ, तो मैं आपसे भी आगरा करूँगा, मैं जो बात बताता हूँ, एक बार खुद भी जाँच पड़ताल करके देख लेना, मेरा एक शब्दा आपको गलत नहीं मिलेगा, मैं तीन बाते बताता हूँ, ये लोग गोर सांप्रदाइक है, इनको सम्विधान से, बिन सांप्रदाइकता से, सर्वपंत संभाव से, कोई लेना देना नहीं है, ये लोग गोर जातिवादी है, और ये लोग गोर परिवार वादी है, सबसे पहले वो अपने परिवार का ही सोचते हैं, बाक्यों को सब को पीछे रखते हैं, क्या ऐसे लोग बिहार का भला कर सकते हैं, बिहार का भला कर सकते हैं, पाटली पुत्र का भला कर सकते हैं, आपके परिवार का भला कर सकते हैं, जाधियों बिहार की इस धर्ति ने सामाजी इंडियाए को लेकर पूरे देश को दिशा दिखाई है SC, ST, OBC के आरक्षन के अधिकार के लिए बिहार ने लंबी लड़ाई लड़ी है लेकिन आज बिहार के जागरूख लोगों के सामने मैं दुख के साथ, बड़ी पीड़ा के साथ एक कड़वा सच रखा हूँ क्योंकि मैं भी आपी की तरह अती पिछड़े लोगों के बिच में पल पर करके आपके बीच पहुंचा हूँ इसलिए मैं उद्दर्थ को जानता हूँ कोई क्वेस्चन मार नहीं है हमारा समिधान कहता है कि भारत में धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं होगा बाबा साब आमबेड कर कहते थे कि धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं होगा लेकिन आरजेडी, कॉंग्रेस, SC, ST, OBC का कोटा खत्म करके अपने वोट बैंक को जो वोट जिहाद करते हैं ऐसे लोगों को धर्म के आधार पर आरक्षन देना चाहती है 24 के इस चुनाव में जब मैंने इंदलों की इस साजिस का परदा फास किया है तो एक के बाद एक इनकी SC, ST, OBC आरक्षन विरोधी करतूते सामने आ रही है मैं बड़ी जिम्मेवारी के साथ आज बिहार के मेरे भाई, मेरे परिवार जनों के सामने ये पीड़ा मैं बताना चाहता हूँ आरजेडी कॉंग्रेस ने मिलकार मेरे यादव परिवारों को, मेरे कुर्मी परिवारों को, मेरे कुष्वाहा परिवारों को, मेरे कलवार परिवारों को, मेरे तेली परिवारों को, मेरे सुरी परिवारों को, मेरे कानू परिवारों को, मेरे निशाद परिवारों को, मेर मेरे पास्वान परिवारों को मेरे रविदास परिवारों को मेरे मुसहर परिवारों को ऐसे हरेक का जो आरक्षन था ना उस पर डाक का डाल दिया है आपको अंधेरे में रख करके रात में चोर आकर के जैसे चोरी कर जाए वैसे इन लूटेरों ने आपके हक को लूटा है मैं बात कर भी बता रहा हूँ क्योंकि मेरे जहन पर बड़े गाव लगे हैं बाईयो और इन जातियों के आरक्षन का कोटा कम करके आरजेडी कॉंग्रेस इंडी गड़बंदन ने वोट जिहाद वाले अपने वोट बेंक को दे दिया है साथियों SC, ST, UBC के हमारे बच्चों को दो दाखिले में आरक्षन से बहुत मदद मिलती थी लेकिन आरजेडी कॉंग्रेस ने दलीतों, पीछणों, आदिवास्यों के बच्चों से अतिपीछणों के बच्चों से ये अधिकार उनसे छिन लिया और मुसल्मानों को दे दिया है ये सम्विधान के खिलाप है, ये डॉक्टर राजे ने प्रजाद और बापा साब आमबेड करने जो सम्विधान बनाया, उसके पीछ में छुरा बॉक्टने वाला पाप किया है अपने वोट बैंक को खुश करने के लिए कॉंग्रेस ने रातो रात माइनोरिटी इंस्टिटूशन से जुड़ा कानून बदल दिया इसके बाद धड़ा धड़ हजारों संस्थानों को माइनोरिटी इंस्टिटूशन गोशित कर दिया इन संस्थानों में पहले एड्मिशन के दोरान SC, ST, OBC अती पिछडे को पूरा आरक्षन मिलता था RJD कॉंग्रेस के चलते आज SC, ST, OBC अती पिछडे को माइनोरिटी इंस्टिटूशन में एक टक्का भी एक परसंट भी आरक्षन नहीं मिलता है जो पहले मिलता था उतको ताले लगा दिये आपका हग था उत पर डाका डाल दिया यानि लाखों SC, ST, OBC अती पिछडे युवाओं की शिक्षा के अवसर इंडी गट मंदन वालों ने छील लिए आप मुझे बताईए क्या ये आप से विश्वाजगाद है क्या नहीं है ये आप से विश्वाजगाद है क्या नहीं है मैं ज़र आप से पूचता हूँ क्या ये आप से विश्वाजगाद है क्या ये आपके बच्चों के साथ विश्वाजगाद है क्या ये आपके बच्चों के साथ विश्वाजगाद है क्या नहीं है देश के सामने नकाब उतार करके खुला कर दिया है इंडी वालों ने बंगाल में सततर मुस्लिम जातियों को खटा खट खटा खट एक जटके में ओबिसी का दरजा दे दिया इसके बाद सरकारी नोकरियों में जो लाब ओबिसी को मिलने चाहिए था अती पिछणों को मिलने चाहिए था वो इन सततर मुस्लिम जातियों को मिलने लगा हग किसका मारा गया हग मेरे ओबिसी परिवारों का मारा गया मेरे अती पिछणों का मारा गया फाइदा किसको हुआ इंडी वालों की वोट जिहाद करने वालों को मिला बैसा ही कॉंग्रेस के राज में करना टका में रातों रात सभी मुसल्मानों को ओबिसी गोशित कर दिया साथियों आरजेडी कॉंग्रेस इंडी गड़ बंदान इस सच्चाय से इंकार नहीं कर सकते ये संविधान बदल कर पूरे देश में धर्म के आधार पर आरक्षन देना चाहते हैं लेकिन मैं भी आज बिहार की इस दर्ती से सामाजी की न्याय की पुन्य भूमी से देश को एक गारंटी देता हूँ बिहार को गारंटी देता हूँ S.C.S.T.O.B.C. परिवारों को गारंटी देता हूँ अती पिछडे परिवारों को गारंटी देता हूँ जब तक मोधी जिंदा है मैं S.C.S.T.O.B.C. और बोदी के लिए बाबा सावां बेड करके भावना सर्वो परी है इंडिय अलाइंस को अपने वोट बैंक की गुलामी करनी है तो करें उनको वहां जाके मुझरा करना है तो भी करें मैं S.C.S.T.O.B.C. आरक्षण के साथ डट करके खड़ा हूँ खड़ा रहूंगा जब तक जान है लड़ता रहूंगा साथियों गरीब का ये बेटा जानता है कि जब किसी का हग छिनता है जब किसी को उसका हग नहीं मिलता तो उस पर क्या बीचती है इसलिए मोदी ने गरीब को उसका हग दिया है इसका सबसे बड़ा लाब मेरी माता और बहनों को हुआ है और तभी हिंदुस्तान के हर कौने में शायद दुनिया के लोकों का इत्रज होता है कि ऐसे हज़ार और लाखों की तादाद में माता और बहने आती है बैठ करके आशिरवाद देती है अपना घर का काम छोड़ करके आती है आप याद कीजिए देश के गोदामों में अनाज सड़ जाता था लेकिन कॉंगरेस सरकार कॉर्ट में जाकर सुप्रिम कॉर्ट में जाकर कहती थी कि वो गरीबों को अनाज नहीं दे सकती है और सुप्रिकयोट ऐसे टांगडाना बन कर दे आँ तक चले गए जोड़ो मोदी ने हर जरुरत मन के लिए अनाज के गोदाम के दरवाजे खोल दिये आज भी गरीबों को मुफ्त राशन मिलता है और ये मोदी की गरंटी है आने वाले पांच साल भी जिन परिवारों को मुफ्त राशन मिल रहा है मिलता रहेगा आज कोई माँ इसलिए रात रात बर नहीं जाती कि उसके बच्थी के पास खाने के कुछ नहीं है हब गरीब का पेड भरे ये मोदी की गारंटी है कोई बच्चा भूका सो न जाए गरीब के घर का चुला बुझ न जाए इसी तो लिए आपने मोदी को बिठाया है माताओ भेनों आप मैंसे बहुतों को मोदी नी जो पक्का आवास योजना बनाई है वो पक्का आवास मिल चुका होगा लेकिन मेरा एक काम करोगे आप लोग जरह यहां बैटे हों हाथ उपर करके मुझे बताए तो मैं बताओ मेरा एक काम करेंगे उदर से आवाज नहीं आई मेरा एक काम करेंगे उदर माताओ भेनों से आवाज नहीं आई मेरा एक काम करेंगे उदर पीछे से आवाज नहीं आई मेरा एक काम करेंगे देखे इन दिनों, अगर आप गाउं में जाते हैं, अलग-अलग बस्तियों में जाते हैं, लोगों से मिलते हैं और कहीं पर भी आपके नजर में आएं कि कोई जुगी जोपड़ी में रहता है, कोई मिट्टी के कच्चे घर में रहता है तो आप उसका नाम पता लिख करके मुझे दे दीजिए, आप उसका नाम पता लिख करके मुझे बेज दीजिए और उसको कह देना, उसको बड़े बिना संकुच कह देना कि चार जुन के बाद मोदी की सरकार जब तीसरी बार बनेगी तो तुमारे लिए घर भी बनेगा उसको बता देना और ये मोदी की गारंटी है कहना उनको, उस गड़ी परिवार को कहना और मेरे लिए तो आप सभी मोदी है और तीन करो नए घर बनाऊंगा, लेकिन एग भी परिवार न रह जाए, कच्चे घर में या जोपड़ी में रहने के लिए मजबूर न हो, ये मैं करके रहूँगा जिनको नहीं मिला, उनको भी जल्दी पका अगर मिलेगा अभी तक इसमें, सोचाले, बिजिली कनेक्शन, सस्ता सिलिंडर, नर और जल की ववस्ता, ये सब कुछ मिलता था अमोदी, एक और काम करने वाला है, वो सब के लिए है कितना ही अमीर हो, वो भी फाइदा ले सकता है, कितना गरीब हो, वो भी ले सकता है गाम वाला भी फाइदा ले सकता है, शेहर वाला भी ले सकता है ऐसी योजना है, कि आपको जीवन भर कोई तकलीपी न हो और मोदी ने ताय किया है कि आपका बिजली का बिल जीरो बिजली का बिल जीरो हमने पी एम सुर्यगर मुप्त बिजली योजना शुरू की है छत के उपर सोलर पैनल लगेगा उससे बिजली पैदा होगी वो बिजली आपकी जरुवत के हिसाब से आप मुफत में उप्योग करेंगे और जो अतिरिक्त बिजली होगी न वो सरकार खरीदेगी उसका पैसा देगी आपको अब तक बिजली का बिल देते थे अब बिजली का पैसा सरकार आपको देगी और ये काम करने के लिए आपको लगता होगा ये मोदी बिजली का बिल जीरो तो ले आया सुर्य सोलर पैनल की बात तो कर रहा हैं लगाएगा कौन उसके लिए भी मोदी हर परिवार को 75,000 रुप्या देगा और ये ओनलाइन जा करके आप अपीसे अपनी रजिस्ट्री करवा सकते हो उजना चालू है अजी गपड़ बाजी नहीं है कि ये होगा तो वो होगा नहीं चालू है आप अपना राम रजिस्ट्रा करवा दीजिए जैसे जैसे आगे बढ़ेगा आपका नमबर लग जाएगा बेटा तुम ठक जाओगे कोई मेरे स्पीजी के बंदू आप मुझे देना चाहते हैं ये मेरे लिए लाए हैं अच्छा मैं ले लेता हूं भया मुझे बड़ी दया आती है तुम कपसे खड़े हो भया लेकिन मैं देख रहा हूं तुन्हें बढ़िया बनाया है तुन्हें पीछे अपना नाम लिखा है बटा अच्छा अपना नाम लिखना और मैं आपको ये चिठी जुरूर लिखूंगा ये सबसे जो भी हैं ले लीजे बैई इतने प्यार से बच्चे लेके आए हैं मेरा सवभाग्य है सब कलेक कर लीजे बैई जो भी लाए हैं सब ले लीजे ले लीजे ये बेटी भी खुझ लेके आई है ले लीजे इससे ऐसा लग रहा है बच्चों का इतना प्यार कभी कभी सोचता हूं कि एक कर्ज मैं कैसे उतारूंगा मैं सब का अभारी हूं साथियों जितनी बिजली चाहिए मुप्त उप्योग करो और बागी बचे उसे सरकार को बेश कर कमाई भी कर लो बाई और बैनों नितिजी के नेत्रुत्म में एंडिये सरकार बिहार को बिकास की पट्री पर ले आई है आने वाले पांच सालों में हमें बिहार में और तेज विकास करना है आज उत्तरवर दक्षिन बिहार गंगाजी पर बन रहे दीगास वनपूर रेल रोड ब्रीज चे जुड़ चुका है इंडिये सरकार की पैचान ऐसे ही विकास के लिए हैं आने वाले पांच साल भारतिये रेल के आदुनी करन के स्वनिम साल होने वाले हैं इसका सीधा फाइदा पाटली पुत्र को होगा मेरे बिहार को होगा यहां नई इंडिस्ट्री आएगी रोजगार के नए अवसर आएंगे और इसलिए मेरे अनन्य साथी और मैं कहूंगा कुछ लोगों को राम के नाम से ही जगड़ा है और इसलिए वो राम कृपालू नाम भी जहन नहीं करेंगे ऐसे लोग जो है जिनको राम से घोर विरोध है और राम कृपालू नाम से भी उनकी माथे के बाल खड़े हो जाएंगे ऐसे राम कृपाल बाबू वो आपके प्रतिनिती बन करके दिल्ली भेजिए मेरे हाथ मजबूत करेंगे और इसलिए मैं आपके पास आशिरवाद मागने आया हूं और कमल पर पड़ा आपका वोट सीधे सीधा मोदी के खाते में जाएगा तो आप जादा से जादा मद्दान कराएंगे जादा से जादा मद्दान कराएंगे सभी मद्दान हो रहा है मतदाताओं का अभूत पुर्व उत्सव और उमंग हम लगातार देख रहे हैं मैं देश के हर मतदाता का अभिनंदन करता हूं और भारी संख्या में मतदान का आगरह करता हूं साथियों ये भूमे स्वर्गिया कैलास पती मिस्र जी की विरासत है उनकी तपस्या हर बीजेपी कायर करता के लिए प्रेरणा है बीजेपी कायर करताओं के महनत का परणाम आज पुरा देश देख रहा है ऐसा लग रहा है कि आप सब लोग मनेर के लड्डू खा गया है हो मनेर के लड्डू महसूर तो है लेकिन लग रहा है कि मनेर के लड्डू की ताकत भी बड़ी है आप लोग भी चार जून के लिए ये मनेर के लड्डू तयार रखे चुनाव के नतीजे क्या आने वाले हैं उसका एक्जीट पोल चालू हो गया है आप समझ लीजिए चार जून को पाटली फुत्र में नया रिकॉर्ड बनेगा और देश में भी नया रिकॉर्ड बनेगा इनना उजवान आप बैठिए मैंने देख लिया है आप बहुत बढ़िया काम करके लाए बैठिए आपके वो पोस्टर के कान पीछे लोगों को दिखता नहीं है अगर आप बैठ जाएंगे तो आपको भी सुविदा होगी और पीछे वालों को भी सुवाइदा होगी और आपके डारेक्टर जो होंगे साथ में उनको भी बता दीजिए कि आपको परिशान न करें छोटे बैच्चों को क्यों परिशान कर रहे हो बैए साथ क्यों मैं हिंदुस्तान के कौने कौने में गया हूँ जनता जनार्दन के दर्शन करने गया हूँ देश वाचियों के आसिरवार लेने गया हूँ माताओं बेहनों के सामने सर जुकाने के लिए गया हूँ और चारों तरप से एक ही मंत्र सुनाई देता है एक ही गुंज सुनाई दे रही है एक ही विश्वास चारों तरप प्रगट हो रहा है फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार आपके लिए महनत करने वाला मोदी है तो दूसरी तरप चोबिस घंटे आपसे जूट बोलने वाला इंडी गड़बंदन है एक तरप मोदी है जो चोबिसों घंटे सातों दीन दोहजार सैतालिस में विख्सित भारत बनाने में जुटा है जो 24 बाइ 7 आत्म निर्भर भारत बनाने में जुटा है जो 24 बाइ 7 देश की सुरक्षा बढ़ाने में जुटा है जो 24 बाइ 7 अच्छी आधुनिक सडके आधुनिक रेलवे देने में जुटा है वहीं दूसरी तरप ये इंडी गड़बंदन है इंडी गड़बंदन के पास काम नहीं है समय ही समय है खाली है देश वाजन उनकी छुट्टी कर दी है कोई जेल में विश्राम करके रहते हैं कोई बाहर रहते हैं और इसलिए एंडी गड़बंदन दीन हो या रात सरफ मोदी को गालिया देने में जुटा है दीन हो या रात वो वोट बेंक को खुश करने में जुटा है साथियों LED के बल्ब उसका जमाना चल रहा है और यह यहां बिहार में लालतेनिया लेकर लेकर भी गुम रहेजिए और एक ऐसी लालतेनिया है जो सिर्फ एकी घर में रोशनी करता है एक ही घर में रोशनी की है तीस साल का इतियास देख लीजिए एक ही घर में रोशनी और चारों तरफ अंधेरा हो जाए तो हो जाए उनके घर की रोशनी जलती रहे इस लालतेनियों ने बिहार में अंधेरा ही अंधेरा भैलाया है दूसरे के बेटे बेटियों के लोग पूछते तक नहीं है इंडी गडबंदन वालों का सूत्र है अपना काम बनता भाड में भाए अपना काम बनता जरा जोरों से बताईए तो सुनाईजिया उनको अपना काम बनता ये ऐसे लोग है भाई और भाणों ये सिर्प MP चुनने के लिए चुनाव नहीं है ये चुनाव